असलाम लेकुम वियर्ज वेलकम बैक टो माई चैनल मैं हुरश आनिया और आप देख रहे हैं फूद डाइरी और आज मेरे किचन में बनने वेली है एक बहुत ही डिफरेंट मुझेदार और यूनीक सी रेसिपी एक्स्ट्रा क्रिस्पी फ्राया चिकन तो चलें स्टार्ट कर चुरी से मैंने ऐसे इसमें कट्स दे दी हैं ताकि यह बहुत ही अच्छी तरह से मैरिनेट हो जाए इसके बाद हम इसमें सॉल्ट एड़ करेंगे नमक एड़ करने के बाद अब हम इसमें यह वन फोर टीस्पून रोस्टिड जीरा डालेंगे और इसके बाद यह हाफ टीस इसमें गरब मसाला एड़ करेंगे यह बी हाफ टीस्पून है और यह हाफ टीस्पून पर से चाट मसाला है और वन टीश्पून रेड चिली पाउर हैँ तो我们 सारे के सारे DRY SPICES ओके जो है ऐड़ कर लेंगे और इसके बाद अब हम इस पे डालेंगे जिंजर गार्लिक पैस्ट यह 2 टेबल स्पून जिंजर गार्लिक पैस्ट है इसमें उसमें 1 and 1 अफwe T.S.P Ums हमें यूज किया है ग्रीन चिली पेस्टपोन कैसे अग्रेन चिली पेस्ट एक्स्ट्रा क्रिस्प देने के लिए हम इसमें 2 टेबल स्पून सूझी एड़ गरेंगे सूझी डलने ये बहुत ही जयदा इसका टेश्ट अच्छा आएगा और ये बहुत ही क्रिस्पी बने का इसके बाद इसमें 3 टेबल स्पून एड़ और चुकि ये सारी इसमे ड्राय चीजे जा रही है तो इसको थोड़ा दूसी बनाने के लिए और इसकी अच्छी सी पेस्ट बनाने के लिए हम इसमें तूटेबल स्पून यी ड़ी एड़ेंगे और फोर टेबल स्पून हम इसमें डालेंगे ये बेसन इच्छना हुआ बेसन है और इसके बाद इसमें फूड कलर मैं थोड़ा सा डालूंगी यह अगर आप डालना चाहें तो ठीक है इससे जरा कलर अच्छा आता है यह एक अंदाजे से मैं डालनी हूँ यह वन फोर टीस्पून इसमें डालने इस्थारे मसाले को चिकन में अच्छी तरह से मैनेट कर लेंगे इसके कर्टी के अंदर भी इसको उच्छी तरह से मैनेट कर लें अब यही इतरह से मरीनेट हो चुका है अब इसको तक्रिबन दो गंटे के लिए फ्रिज मे अgres रख देया और उसके बाद पिर हम इसको फ्राय करेएंगे अच्छा देखिए अब शिकन को मरीनेट किये होगे तक्रिबन दो गंटे हो चुके हैं अब हम इसको फ्राय करेंगे और फ्राय करने के लिए हम एक पैन में ओयल लेंगे और इसको तक्रीबन दस पिनिट इसको प्री हीट करेंगे जो कि मैंने अल्रेडी इसको प्री हीट कर लिया है लो मीडियम फ्लेम पर तो इसको अब हम फ्राय करेंगे और फ्राय करने के लिए सबसे पहले हम इसमें चिकन की बड़े पीस डालेंगे जैसे लेग पीस और थाई पीस पीस बीकन की बान रहुड़े जाई बड़े जैसे जिएना, बड़े जबसे भीस, सबस्टाइब आया यहाँ जैसे जबस्बस तरहाँ जबसे जोगे भीस लाओे, जबसे बाव़्चाद से पीस उधे हमें बड़े को बड़़े शोगदे और रहले हम चाले काया, क्लोबसे भीबन एक-दो मिनट खिर हम इसको सेटल होने नहेंगे और फिर इसको चेंज करेंगे इसकी साइड इसको हम तीन से 4 मिनट एक से कुपर रेंगे और अंदर से इसके तेंडर होने की आप बिल्कुल भी फिकर मत करें चुप्के यह 2 गंटे से अलरेडी मैरेटेट था इसको हम मीडियम फ्लेम पर फ्राय कर रहे हैं इसकी साइड चेंज करेंगे जी व्योर्स को एक साइड से कुखोते वे तकरीब चार से पांच मिनट हो जुके हैं और इसकी साइड चेंज कर दी है और दूसरी साइड से भी इसको करेंगे इसको फ्राय करने की टाइमिंग तक होगी और तेन मिनट्स में यह बहुत अच्छी तरह से टेंडर हो जाएगा इसको एक साइड से कुख करें और फोर फाइव मिनट्स एक साइड से अब देखिए इसका कलर भी बहुत अच्छा सा आ रहा है लेकिन पूट कलर डालने की विज़े से थोड़ा डिफरेंट आ रहा है रेडिश और पिंक टॉन में और आपको फूटलर पर संद नहीं है तो आप इसमें मत एड़ करें और अगर आप करना भी चाहते हैं तो जिस्ट वन पेंच डाल दे मैंने थोड़ा ज़्यदर डाला इसके अदर जी अब यह बिल्कुल तयार है और इसको हम निकालेंगे मज़े का एक्स्ट्रा क्रिस्पी फ्राय चिकन तेकन इसको एक्स्ट्रा क्रिस्प देने के लिए हम टू मिनिट्स के लिए एक बार फिर्स से ज़रूर फ्राय करेंगे सर्फ करने से पहले जी दो मिनिट्स हो चुके हैं और यह दुबारा से जो है वह हाई फ्लेम पर अच्छा खासा गरम हो चुके अब यह फिर से रेडी है फ्राय करने के लिए जी यह सेकेंड बंच पर हमने डाल दिया इसके इंदर फ्राय होने के लिए फिर सेम वही प्रॉसेस रॉपेट करेंगे कि इसको एक साइट से फॉर तो फाइव मिनिट्स कुक करेंगे और हां सबसे पहले हम इसे सेटल होने देंग एक दो मिनिट्स के लिए सेटल होने से पहले इसकी बारबर साइड चेंज करने के जौत नहीं है अदरवाइस इसके लगा हुआ सारा मसाला जो हो हर जाएगा कि अब हमारा सेकेंड बर्ण्स जो है वह भी मकमल तर पर फ्राय हो चुका है अच्छा यहां मैं आपको एक टिप देती चलूं कि आप कोई भी किसम का या किसी भी तरह का आप चिकन रोज निया चिकन फ्राय कर रहे हैं तो उसको आप मिश्या आय फ्रेम पर फ्राय करें कि आपको अंदाज़ा नहीं हो रहा कि आपका आयल आपके हस्दम अच्छा गरम है या नहीं तो उसका उसके मैं आपको एक टिक बताती चलूं कि अगर आपके आयल में जाग जमा हो रही है तो इक मींस कि वह आपका जोर्त के मताबिक गरम नहीं है और अगर ऐसे बबल्स जैसे कि इसमें बबल्स उठ रहे हैं तो इक मेंस के यह मुकमल तोर से जो है वो फ्राय का निकली रेडी है ओके अब यह डन है अब हम इसको निकालते हैं जी व्योर्स अब हमारा जिकन प्राय हो चुका है लेकिन इसको एक्स्टा क्रिस्प करने के लिए जात है करें के आत्की जी कह दब्ये और किसको एसे ङोना हांथासँ से पूल ले है करू कि ब्योभ कू अगर प्रसे और सथ दॉम इन complement के लिए थे अच्टन अरो 9 तू विल्लिभी इसा भी चाहिए वुरमाई है करियो है कि पर ओबार allow युरमार कारई है आसजे अजे प्रिक आच रहे हर यु़ विल्ट अमने युवर्ट उश्यज्ट बादा से आच एँ आचरी परा फ्राई फॉक्रयों विल्लिभी अब यह इशोट करने के रेड़ी है। उषॉटक करेंगे रोस के बाद इसक़ इसको इसको साफ करेंगे ये का üinflat इशुटक करेंगे बाद मरा इसका जी इसको बाद सफ करने के बहुत रेड़ी है। ए Pub to Mirror describes the chicken एक नई डिफरेंट और मज़धार सी रेसिपी के साथ तब तक के लिए लाफ़िज